Welcome to finding x. और आज जो हम देखेंगे वो है practice set twenty four. Practice set twenty four के अंदर हमें क्या करना है कि हमें फ्रैक्शन गिवन होगा और उसे हम कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में। बस इतना ही हमको करना है। तो वो कैसे करते हैं आपको अभी बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे देखा के रखा हुआ है write the following rational numbers in decimal form. First question में हमें देकर के रखा हुआ है थर्टीन बाय फोर। तो देखिए जो भी ऊपर लिखा होता है उसको हम कैसे लिखते हैं। ऊपर मत से मेरा मतलब कि यहाँ पे जैसे थर्टीन लिखा हुआ है ना, तो इस थर्टीन को मैं क्या करूँगा, कैसे लिखूँ बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पर अभी ये थर्टीन आ जाएगा यहाँ पे, और ये वाला जो आप फोर देख रहे हैं वो कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए थर्टीन जो है बड़ा नंबर है फोर से, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, फोर का टेबल रीड करेंगे तो फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो फोर थ्री यहाँ पे ट्वेल्व हो जाएगा। माइनस करेंगे, थर्टीन माइनस ट्वेल्व क्या मिलेगा अपने को, वन मिलेगा। ठीक है, अभी देखिए डेसिमल का बात है, बहुत सारे बच्चों को यही चीज़ में सबसे ज़्यादा डाउट होता है। तो ये बहुत ही सिंपल सा फंडा है इस चीज़ का कि देखो यहाँ पे जो है फोर है, ये क्या है बड़ा नंबर है, और ये वन जो है जो ये आ रहा है ये क्या है छोटा है फोर से। ठीक है, जब भी ऐसी सिचुएशन आएगी तो हम क्या करेंगे, एक डेसिमल लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक डेसिमल लगा दिया। ठीक है, तो यहाँ पे डेसिमल आ रहा है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे भी एक डेसिमल आ जाएगा और डेसिमल में क्या आएगा, जीरो आएगा, और ये वाला जीरो क्या होगा, नीचे कॉपी होगा। तो ये क्या हो गया अभी टेन हो गया। तो फोर टू का क्या होता है टेन, तो ये माइनस ये होता है एट, तो टेन माइनस एट अगर हम लोग करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, टू मिलेगा। फिर से अब देखिए जब भी डेसिमल लग जाता है, डेसिमल के बाद हम लोग कितने भी जीरो लगा सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक और जीरो लूंगा, वो जीरो नीचे यहाँ पर आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा फोर फाइव, मतलब ये वाला जीरो यहाँ पर आ गया। अब हम फोर का टेबल रीड रीड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, फोर फाइव का क्या होता है ट्वेंटी होता है, तो हमारा रिमाइंडर क्या आ गया, जीरो आ गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, देयरफॉर हमें मिल गया यहाँ पे answer thirteen by four equals to three point two five. अभी देखिए सेकंड क्वेश्चन में आपको गिवन है माइनस सेवन अपॉन एट। यहाँ पे भले ही आपको माइनस गिवन है, लेकिन हम जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे तो माइनस सिंबल को इतना कंसिडर नहीं करेंगे, फाइनल आंसर में हम लोग माइनस को ले लेंगे यहाँ पे। ठीक है, तो जो ऊपर में रहता है वो क्या आता है, अंदर में आता है, मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा सेवन यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा एट आ जाएगा। क्लियर है। अभी देखिए मैंने आपको क्या बताया था कि ये वाला जो नंबर है सेवन, ये क्या हो रहा है ऑलरेडी छोटा है किससे, एट से छोटा है अपना। तो क्या करेंगे हम अभी यहाँ पर जीरो लिख देंगे और पॉइंट लगा देंगे, मतलब डेसिमल लगा देंगे। यहाँ पे भी क्या करेंगे डेसिमल आ जाएगा। ठीक है, अब डेसिमल जैसे आप लगाते हैं तो क्या हो जाता है अपने पास में एक जीरो और आ जाता है। ठीक है, तो अभी ये सेवन नहीं है, अब ये क्या हो गया सेवेंटी हो गया। अब इसको सेवेंटी समझेंगे यहाँ पे। तो एट एट का क्या आता है हमारे पास में सिक्सटी फोर। तो सेवेंटी माइनस सिक्सटी फोर अगर हम करेंगे तो हमें कितना मिलने वाला है, यहाँ पे सिक्स मिलने वाला है। अब डेसिमल हम लोग कितने भी जीरो लगा सकते हैं, यहाँ पर एक और जीरो आ जाएगा, वो जीरो मैं यहाँ पे लिख दूंगा तो ये क्या हो जाएगा सिक्सटी। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, एट सेवन क्या होता है हमारे पास में, एट सेवन फिफ्टी सिक्स होता है। I hope आप सभी को ये टेबल अच्छे से याद होंगे। तो सिक्सटी माइनस फिफ्टी सिक्स करें हमें क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। डेसिमल हम लोग कितने भी जीरो लगा सकते हैं, एक और जीरो मैंने लगा दिया यहाँ पे, वो जीरो आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा फोर्टी, और एट फाइव का क्या होता है फोर्टी होता है। तो ये माइनस हो जाएगा और हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। Therefore minus seven upon eight equal to, क्योंकि देखिए फ्रैक्शन में ऑलरेडी एक नेगेटिव है मतलब माइनस है, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा माइनस आ जाएगा और zero point eight seven five. अभी देखिए थर्ड क्वेश्चन में क्या है कि आपको ना यहाँ पर एक मिक्स फ्रैक्शन देकर के रखा हो, पहले हम क्या करेंगे इसको कन्वर्ट करेंगे। तो ये आपको क्या हो जाएगा seven into five plus three upon base में ऑलरेडी फाइव है वो आ जाएगा। तो सेवन फाइव का क्या होता है थर्टी फाइव होता है, प्लस थ्री अपॉन फाइव आ जाएगा। थर्टी फाइव प्लस थ्री करेंगे तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर थर्टी एट अपॉन थ्री आ जाएगा। ठीक है, अभी हम लोग क्या करेंगे थर्टी एट को लिख दूंगा मैं यहाँ पे, क्योंकि ऊपर में जो न्यूमरेटर में वो अंदर में आता है, यहाँ पे क्या आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे फाइव था तो मैं इसको फाइव लिख दूंगा यहाँ पे, मैंने गलती से थ्री लिख दिया तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा। ठीक है, तो फाइव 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 ट्वेंटी five, five से थर्टी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव होता है। ठीक है, तो हमने वही किया थर्टी फाइव लिख दिया, माइनस किया तो हमें कितना मिला थ्री। अगेन आप नोटिस करेंगे ये फाइव बड़ा नंबर है और थ्री क्या आ रहा है छोटा नंबर आ रहा है। तो हमारा अगला स्टेप क्या होगा आपको पता है, हम लोग यहाँ पर एक डेसिमल लगा देंगे। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पे भी लगा देंगे, तो यहाँ पर एक जीरो यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा तो थर्टी हो जाएगा। तो five five twenty five, five six क्या होता है थर्टी होता है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं सेवन इक्वल टू, मतलब ये जो मिक्स फ्रैक्शन देकर के रखा हुआ है ये इक्वल टू होता है seven point six. Fourth question में हमें देकर रखा हुआ है फाइव बाय ट्वेल्व, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर जो ऊपर में देके रखा है फाइव को यहाँ पे लिख देंगे और ट्वेल्व को यहाँ पे लिख देंगे। अभी आप समझ गए हैं फाइव जो है एक छोटा नंबर है न्यूमरेटर के अंदर में, तो हम लोग क्या करेंगे स्टार्टिंग में जीरो लगा देंगे और एक पॉइंट लगा देंगे, और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे पॉइंट और एक जीरो लगा देंगे। तो अभी ये कि हमारे पास में फाइव नहीं है, ये हमारे पास में अभी फिफ्टी, आप ऐसे अज्यूम करेंगे तो ट्वेल्व फोर का क्या होता है वो लिखेंगे हम लोग। तो ट्वेल्व फोर का होता है हमारे पास में फोर्टी एट, माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा टू। अब डेसिमल तो एक और जीरो लगा सकते हैं, इसको मैं इधर लेके आ जाऊँगा ट्वेंटी हो जाएगा, तो ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा, तो ये माइनस करेंगे क्या आ जाएगा सिक्स, तो ये वाला जीरो यहाँ पे आ जाएगा और ये क्या आ जाएगा ट्वेल्व फाइव का क्या होता है आपको पता है। तो ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व अगर हम लोग करेंगे तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पर एट मिलेगा और एक ज़ीरो यहाँ पर आ जाएगा, मतलब ये वाला ज़ीरो आप जो देख रहे हैं वो यहाँ पर आ जाएगा, तो ये एट्टी हो जाएगा। तो ट्वेल्व सिक्स आपको पता है क्या होता है सेवेंटी टू, तो हम एटी माइनस सेवेंटी टू करेंगे, अगेन हमें क्या मिलेगा, एट मिलेगा। एक और जीरो फिर से हम क्या करेंगे, यहाँ पे कॉपी कर देंगे तो ये एट्टी हो जाएगा। ट्वेल्व सिक्स क्या हो जाएगा फिर से सेवेंटी टू। अब समझ गए ये जो चेन सी बन गई है सिक्स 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 ये मतलब आता रहेगा और बार बार एटी रिमाइंडर आता रहेगा, ठीक है। तो ये चेन कभी खत्म नहीं होने वाली है, इसको हम नॉन टर्मिनेटिंग भी बोलते हैं। इसके बारे में हम नेक्स्ट आगे भी पढ़ेंगे, don't worry about it, eight ninth class में थोड़ा बहुत और पढ़ेंगे। तो ये जो है बार बार रिपीट जो होगा डिजिट, उसको हम कैसे लिखते हैं आपको बता देता हूँ। इसको हम लिख देंगे five by twelve equal to zero point four one six के ऊपर में क्या जाएगा, एक ऐसा हम लोग डॉट लगा देंगे। और एक और चीज़ बताइए तो मैं यहाँ पर आपको इसी चीज़ को हम लोग एक और वे में भी लिखते हैं, आपको पता होना चाहिए। इसको हम लिख सकते हैं zero point four one six के ऊपर बार आएगा, जो चीज़ रिपीट हो रही है उसके ऊपर में बार आएगा। और इस चीज़ का मीनिंग क्या होता है वो आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। इसका मीनिंग ये होता है कि ना इक्वल टू मतलब zero point four one six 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 six, मतलब ये इस तरह से चलता चला जा रहा है। ये वाला जो मैंने इतना पार्ट लिखा ना, ये आपके लिए रिक्वायर्ड नहीं है, याद रखना। I mean exam में लिख के आने की जरूरत नहीं है, बट ये आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने बताया आपको। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन अपने को देकर के रखा हुआ है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब देखिए ये आपको अगर पता हो तो यही हमारी पाई की वैल्यू भी होती है, तो इसी को हम सिंप्लीफाई करेंगे। तो ऊपर में क्या देके रखा हुआ ट्वेंटी टू और यहाँ पे क्या है सेवन, तो सेवन थ्री का क्या होता है आपको पता है ट्वेंटी वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा वन आ जाएगा। अब वन जो है वो छोटा है सेवन से, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे डेसिमल लगा देंगे, और यहाँ पे भी क्या करेंगे डेसिमल लगा देंगे। डेसिमल लगा तो जीरो आ जाएगा, जीरो यहाँ पे आ जाएगा तो क्या हो जाएगा टेन हो जाएगा। तो सेवन वन ज़ा सेवन, टेन माइनस सेवन करेंगे तो थ्री आ जाएगा। ये वाला जीरो जो है वो कॉपी होकर यहाँ पे आ जाएगा तो ये थर्टी हो जाएगा। तो ये सेवन फोर का ट्वेंटी एट होता है अपने को पता है, तो हम यहाँ पे ट्वेंटी एट कर देंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू आ जाएगा। फिर से एक और जीरो को हम यहाँ से यहाँ पे कॉपी करेंगे तो ये क्या आ जाएगा ट्वेंटी आ जाएगा। तो सेवन जो seven seven two fourteen, seven three twenty one, तो थ्री तो जाएगा नहीं, तो सेवन टू का फोर्टीन ही हो जाएगा अगेन। तो ये फोर्टीन माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा यहाँ पे सिक्स मिलेगा, फिर से एक जीरो आ जाएगा और ये सिक्सटी हो जाएगा। बेसिकली शायद आपको पता भी होगा, लेकिन ये जो है कभी भी ख़त्म नहीं होता है, ये चलता ही रहता है, मतलब it's never ending, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, हम इसको लिख देंगे twenty two upon seven equal to three point one four two, ठीक है। सिक्स पार्ट हमको देकर के रखा हुआ है यहाँ पे, तो ऊपर में फोर दे के रखा है, यहाँ पे थ्री दे करके रखा हुआ है, तो थ्री वन का थ्री माइनस हो जाएगा, वन आ जाएगा, डेसिमल आ जाएगा, यहाँ पे भी क्या होगा डेसिमल आ जाएगा। डेसिमल के बाद में हम लोग क्या करते हैं जीरो लगा सकते हैं, तो ये वाला जीरो यहाँ से कॉपी होगा तो क्या हो जाएगा टेन, तो ये थ्री थ्री का क्या आ जाएगा nine, minus ten minus nine करेंगे तो क्या मिलेगा वन, तो ये जीरो आ जाएगा, ये क्या हो जाएगा अगेन टेन हो जाएगा, तो थ्री थ्री का नाइन। आप समझ गए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ या फिर यहाँ पे क्या हो रहा है कि पैटर्न बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो one point three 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 ऐसे ही चलता ही चला जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं four upon three equal to one point three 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 ऐसे डॉट डॉट, या फिर आप लिख सकते हैं वन पॉइंट थ्री के ऊपर में डॉट बना देंगे इस तरह से। तो देखो सेवन्थ क्वेश्चन में अपने को दे करके रखा हुआ है यहाँ पे सेवन अपॉन नाइन, तो ऊपर में क्या है सेवन, यहाँ पे क्या है नाइन। तो आप देख के समझ गए होंगे कि सेवन जो है वो छोटा नंबर है और नाइन बड़ा नंबर है। तो पहले हम क्या करेंगे, ज़ीरो लगा देंगे। और उसके बाद में क्या होगा, यहाँ पे डेसिमल आएगा ही आएगा, यहाँ पे भी डेसिमल आएगा, तो ये सेवेंटी हो गया अपने लिए एक तरह से। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अभी सेवेंटी है तो नाइन सेवन ज़ा करेंगे, तो नाइन सेवन ज़ा कितना मिलेगा अपने को, सिक्सटी थ्री मिलेगा। माइनस करेंगे तो कितना मिलेगा सेवन, फिर से एक ज़ीरो यहाँ से यहाँ पे लेके आ जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा सेवेंटी। तो नाइन सेवन ज़ा कितना मिलेगा अपने को, सिक्सटी थ्री मिलेगा। फिर से कितना मिलेगा सेवन, तो ये वाला ज़ीरो यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा, ये मैं ज़ीरो ही लिख रहा हूँ, कुछ और मत समझ लेना, सेवेंटी आ जाएगा। तो नाइन सेवन का फिर से कितना मिलेगा सिक्सटी थ्री। मतलब समझ गए कि क्या हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा seven upon nine equal to zero point seven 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 dot dot dot, इसी को हम लिखते हैं ज़ीरो पॉइंट सेवन, ये वाला डॉट, और इसी चीज़ को कुछ लोग अभी भी लिखते हैं ऐसे सेवन बार, मीनिंग सब चीज़ों का एक ही है।